श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है इस दिन चंद्रमा की position ठीक नहीं रहेगी चंद्रमा इस दिन फोर्थ house में रहेंगे इससे आप इस दिन मानसिक तोर पर काफी डिस्टर्ब रहोगे मानसिक तोर पर डिस्टर्ब रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलट decision से बिगड सकते हैं इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्णे लेने से बचना चाहिए और कहीं निवेश करना है तो जोकिम नहीं उठानी चाहिए अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं आपको जोकिम उठाना जरूरी है तो किसी विश्वासु वेक्ति से सलाम अशोराच जरूर करें इस समय में सिर में दर्ग शिकायत या फिर कामों में मन ना लगने की शिकायत भी रह सकती है इस दिन ग्रहनक शत्र उतने बुरे भी नहीं है लेकिन मानसी परिशानिया गल्तिया करवा सकती है अगर आप साउधानी बरत्ते हुए किसी की राय ल समय अच्छा है तो व्यापारियों के लिए दिन अच्छा ही है इस दिन आप शौपिंग कर सकते हैं बड़ी खरेदारी भी कर सकते हैं इन सब चीजों के लिए समय अच्छा है अगर नोकरी पेशा लोगों की बात करें तो नोकरी पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रहेगा आपके बॉस और आपके सहयोगी आपसे खुश रहेंगे आपका सहयोग भी करेंगे लेकिन फिर भी वाद विवाद होने की संभावना बनी हुई है आपको इस दिन ज्यादा सी ज्यादा अपने कामों में बीजी रहना है ज्यादा बाते ना करें अपने काम से काम लबूत रहेगी इस समय में अगर आप नोकरी ढूंड रहे है तो आपको मन मुताबिक जॉब भी मिल सकती है लेकिन प्रयास करना पड़ेगा इस समय में आपको आपके कर्म के ही फल मिलेंगे बिना कर्म के फल नहीं मिलेगा इस समय में जो लोग अपनी जन्मभूमी से दूर है उन्हें अच्छे लाब मिलेंगे जितना ज्यादा जन्मभूमी से आप दूर रहेंगे उतना ज्यादा अच्छा फल आपको प्राप्त हो सकता है अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स आज थोड़े डिस्टरब रह सकते है पढ़ाई में मन ना लगने की शिक की जा सकती है दोस्तों इस समय में अगर मैरीड लाइब की बात करते हैं तो मैरीड लाइब बढ़िया रहेगी एक दुसरे के बीच प्यार बढ़ेगा अच्छा ताल मेल रहेगा घर में खुशनुमा माहोल रहेगा दिन काप ही अच्छा जाएगा अगर परसनल लाइब की के बात करें लव लाइब की बात करें तो लव लाइब के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखने की कोशिश जरूर करें और ध्यान रहे कि आपकी किसी गलत हरकत से पार्टनर को दुख ना पोचे वो रिष्टे असल में पास्थ अच्छा रहेगा शारीरिक तोर पर बहुत अच्छा रहेगा लेकिन मानसिक तोर पर कमजोर हो सकता है इस दिन आप चोटी सी बात पर भी भड़क सकते हैं आप जगडा कर सकते हैं लेकिन ये चीजे तातकालिक है इन सब चीजों पर ध्यान ना दे इन्हें जैसे चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर आप लगाते है तो आप शांत्र होगे जगड़े होने के कोई चांसिस नहीं रहेगे दिन काफी अच्छा जाएगा साथ ही मंदिर में एक रुपए का सिक्का जरूर डाले और भगवान से और भगवान से आपके लिए और आप की ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीपल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा